और आज की इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ अगर आप प्रोहुस्टी.com पहली बार यूज़ कर रहा तो कैसे यूज़ करोगे मतलब उसमें क्या-क्या फंसन्स हैं और कैसे आपको लॉग इन करना है और कैसे अपने अकाउंट को मैनेज करना है और पूरा क्लाइंट का ओर्विव मैं देने वाला हूँ इस वीडियो में जिससे आपको पता चल जाएगा अटलिस्ट प्रोहुस्टी में क्या-क्या सर्विसेस अवलेबल हैं और कैसे हम इसको यूटिलाइज कर सकते हैं तो फर्स्ट थिंक आपको लॉग इन यहां से करना है अगर आप सर्विस के सी पैनल पर जाना तो इस सी पैनल के आइकन को क्लिक करके मैं डारेक्ट सी पैनल लॉग इन कर सकता हूँ और यहां पे एक अपडेट का ओप्शन है यहां से मैनेज कर सकते हैं मैंनेज भी मैं आपको दिखाऊंगा पर यहां से भी आप कर सकते हो मैं आपको second method भ और यहां पर domain और यह है support option support मैं बहुत सारे लोगों को पता नहीं कि open a ticket कैसे करते हैं so ticket का section यहां पर है support पर आपको सारे options मिल जाएंगे आपको ऐसे open a ticket कर सकते हो और knowledge base पर आपको बहुत सारी चीजे मिल जाएंगी यहां पर भी कोई record नहीं found हो रहा है क्योंकि अभी यह new post को अगर आपको कोई technical issue चलता है तो आप technical issue पर contact कर सकते हो otherwise आप different purpose के लिए contact कर सकते हो team available से हैं वो आपको solution देंगी अभी हम चलते हैं फिर से इस client area के home पे तो यह button basically home page के लिए है तो अभी हम आते होम पेच पर वापस यहां पर client area के home page पे आ गए हम अभी इस menu को हम close कर देते हैं इस button के use करके अभी यह menu close हो गया जब हमको use पड़ेगा तो हम use कर लेंगे सो first option है active hosting मैं इसको open a new tab कर लेता हूँ और open कर लेता हूँ open a new tab नहीं और active hosting में आपको सारे active plan दिख जाएंगे वही same funda same panel login करने के लिए request for cancellation अगर आपको यह hosting नहीं चाहिए तो आप request to cancellation कर सकते है grade option and manage option so basically हम यहाँ पर manage करने वाले हैं तो यहाँ पर भी same options है आप manage कहीं से भी open कर सकते हो example के लिए मैंने यहाँ पर manage open किया so आपको मैं बताऊंगा कि यह manage पर हम क्या क्या चीजे manage कर सकते हैं यहाँ से बहुत ही simple है बहुत easy steps है और आप को कुछ मलब यहाँ पर cPanel login to cPanel पहला option है यहाँ से हम cPanel login कर सकते हैं यहाँ से अपना webmail यहाँ से हम cPanel का password change कर सकते हैं okay guys बहुत सारे लोग पूछते कि मुझे cPanel का password change करना है उसके लिए support ticket open करते हैं but no need to open any kind of ticket you can also able to change your cPanel password using here so आप यहाँ से भी change कर सकते हो यह add-ons by कर सकते हो यह आप great और downgrade कर सकते हो बहुत से लोग बोलते सर मुझे pro plan पर जाना है या फिर medium plan पर जाना है मनलों मुझे 15 length का चाहिए जन्देट करो कि यहाँ पर एक random password आजाएगा जो काफी secure रहेगा यहाँ से आप copy भी कर सकते हो and copy to clipboard and insert भी कर सकते हो you can only manage on here और यहाँ पर आप उसकी strength जीख सकते हो कि किस तरह का आपको good password रखना है जिससे आपका cPanel hack ना हो आप overview पर फिर से वापस आते हैं यहाँ पर आपको package दिखेगा यह important information totally depend करती है आप पर कि आपका कौन सा server पर आपको hosting मिली है अभी server 2 पर इसका hosting है और इसका name server यह है और यहाँ चाहाँ विजिट वेबसाइड और हुईस देख सकते हो कि यह domain पर name server अपडेट हुआ यह न और यह free gift है तो इसको भी आप grab कर सकते हो अगर आप चाहो तो बहुत easy है इसके लिए मैंने video भी बना रखे तो आप देख भी सकते हो यहाँ पर आपका billing overview दिखेगा billing overview में generally आप सारे अपने billing की details देख सकते हो कि कब इसकी hosting जंदेट हुई है next due date कब है किस से मैंने payment किया थ मतलब जिससे example के लिए भी हम मैं चलाता हूँ support at the rate prohosty.com तो यहाँ पर support लिख दीजे prohosty.com और उसका password लिख दीजे and then आप create करेंगे तो create हो जाएगा आपका नया email business email यह रहा overview manage का overview अभी चलते यह आपका shopping cart है उपर और यहाँ पर notification है notification में आपको हमेशा unpaid जो भी invices रह करते हो बट अभी मैं back to client area आता हूँ और भी चीजे आपको बता देता हूँ जो आपको useful होंगी active ticket में आपकी tickets दिखेंगे जो अपनी support के लिए request किया है वो दिखेगा कि कि कितने लोगों ने आपकी ticket को देखा और reply किया यह over to invoice so basically लोग मुझसे पूछते कि sir कैसे अपना account रेनेवल करें so this is the best option यहां से आप आओगे तो यहां पर आपका unpaid, paid or cancel जितनी भी invices रहेंगी वो आपको दिख जाएंगी आपको सिफ unpaid वाली invoice पर click करना है and यहां से आपको pay now पर click कर देना है तो आपका वो paid हो जाएगा so अभी आपको मैं एक और option दिखाता हूँ जो आ मतलब यह इस account की detail को edit करेगा इस पर भी आपको एक important option मिलता जैसे आप कोई website run कर रहा हो web hosting run कर रहा हो उसमे multiple user है या फिर हम दो दोस्त मिलके कोई website चलाना चाहते है example के लिए so यहां पर आप आपने जो second partner है उसका भी detail add कर सकते हो और वो भी login करेगा तो उसको भी same access मिलेग प्रो हुष्टी का यहां पर देखिए sub account information तो यहां पर आप sub account add कर सकते हो secondary बंदा जो आपका यूज करना चाहे वो यूज कर सकते हो so easily यहां पर आप sub account add करके जो जो permission देना चाहते हो आप यहां इसे पूरा manage कर सकते हो कि इसको क्या permissions हो सकती है और यह security settings है यह आप check out कर लिजेगा एक बार यहां से आप password भी change कर सकते है security setting में आप facebook और google से connect कर सकते हैं जिसके थूर आप single sign in का enjoy कर सकते हैं without any issue और भी कुछ settings की मैं बात कर लेता हूं यहां पर my emails basically लोग पूछते कि sir मेरे को product mail नहीं मिला या फिर sir मेरे पास mail नहीं आते प्रोष ठीक है तो अगर आपकी पास mail नहीं आते हैं then you can also able to check here my mail section जब आप my mail section पर जाओगे तो आपको जितने भी mail नहीं को दिख जाएंगे और remember आप याद यह mail के वाल 30 days old तक के ही रहते हैं so अगर आप 30 days बात check करते हो तो आपको यह mail नहीं मिलेंगे so अभी यहां पर change password security settings इन सब चीजों के बारे में हमने बात करी लिया है I hope guys इस पर मैं पूरा आपको explain कर दिया हूं कोई भी topic ना बचा होगा so अभी मैं आप फ्री SEO tools भी देख नहीं आता आप मेरे को mail कर दो WhatsApp कर दो कुछ भी कर दो आपको information मिल जाएगी so यहां पर हम free tools पर click करेंगे आप most account पर हम आ गया है और यहां पर जब click करेंगे login so यह temporary page open होता है उसके बाद यह आपको most पर login करा देगा जो account login है pro host users के लिए so आप इस पर use कर सकते हो so आप use करो बहुत सारे लोग use करते हैं यह example के लिए आप checkout भी कर सकते हैं बहुत सारे user इस पर काम करते रहते हैं always सब यह दो दिन बचा हुआ है फिर दो दिन बाद यह automatic रहने हो जाएगा तो इसके लिए आप टेंसर मतलो mail तक लिए वीडियो में गुड़ बाई